हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का Unacademy के official YouTube channel Bank Pro पर। मैं साहिल चौराया तहे दिल से आपका स्वागत करता हूं। सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार, जय श्री राम, राधे राधे, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब गाइस? एंड स्वागत है आप सभी का इस Session के अंदर। एंड क्लास को शुरू करने से पहले नए साल की हार्दिक शुभकामनाएं, because of after new year आपका ये पहला Session है और इस सीरीज़ का जो नाम है that is 3000 question series for upcoming bank exams. और दूसरी बात यहाँ पर मैं ध्यान अगर आपको बोलूँ तो rrb clerk और po का रिजल्ट आ चुका है एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स का मैसेज आया, they are selected in that examination. तो कॉन्ग्रेचुलेशंस उन सभी को जिनका भी सिलेक्शन हुआ, और जिनका भी सिलेक्शन किसी कारणवश नहीं हुआ तो डोंट लूज द होप। इस साल भी आपके लिए बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं एंड डेफिनेटली आप उन अपॉर्चुनिटीज़ को ग्रैब कर सकते हो। और दूसरी बात मैं आपको यहाँ बोल सकता हूँ कि अगर कंप्यूटर सेक्शन की बात करें तो आपको बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, बिकॉज ऑफ कंप्यूटर का बहुत शानदार रिस्पॉन्स रहा है एंड काफ़ी स्टूडेंट्स के बहुत अच्छे मार्क्स हैं कंप्यूटर के अंदर एंड आप भी ले सकते हो। आपको बस रेगुलर वे में पढ़ना है। मैं ऐसा नहीं बोलूँगा कि फुल डे इसे आपको कवर अप करना है, लेकिन आ, जितना आप मैथमेटिक्स को टाइम देते हो आप लगभग उसका वन थर्ड भी अगर आप इसे दोगे तो डेफिनेटली आप कंप्यूटर को काफ़ी बेहतर कर सकते हो। और उस बेस पर उस बेस पर आपकी दो सीरीज़ मैं शुरू कर रहा हूँ आज से ही। एक तो है आपकी ये सीरीज़ 3000 क्वेश्चन सीरीज़, दूसरी स्पेशल क्लास पर भी हम 3000 क्वेश्चन सीरीज़ को शुरू कर रहे हैं आज दोपहर दो बजे, तो आप वो भी लगा सकते हैं। यस श्रीनाथ, तो कंप्यूटर देखो R R R B, R B I में, एन एच बी में मेजर रोल रखता है, तो आप डेफिनेटली इसे कवर करें। काफ़ी स्टूडेंट ने वहाँ अच्छा किया है, डेफिनेटली आप भी अपने एग्जाम में काफ़ी बेहतर कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज की सीरीज़। और इस सीरीज़ के अंदर ऐसा नहीं है सिर्फ मॉक के रूप में रहेगा, आपको क्वेश्चन मैं डिटेल्ड वे में बताऊंगा भी, और आप कमेंट के जरिए कोई भी अगर आपका डाउट है तो आप रनिंग क्लास में पूछ सकते हैं। एंड मैक्सिमम स्टूडेंट को शेयर करना है ताकि मैक्सिमम कैंडिडेट कंप्यूटर के अंदर काफ़ी अच्छे मार्क्स ले पाएँ एंड टारगेट कर पाएँ अपने एग्जामिनेशन के लिए।
I am also verified educator on Unacademy, तो Unacademy की ऐप पर आप सर्च कर सकते हैं साहिल चराया एंड फॉलो कर सकते हैं, जिससे मेरे सेशंस की डिटेल नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। और आज दो बजे मैंने बोला है वहां पर भी नई सीरीज आ रही है 3000 क्वेश्चन सीरीज, आप उसे भी कवर कर सकते हैं। दोपहर दो बजे होगी स्पेशल क्लास पर। लगभग आप मान के चलो यूट्यूब और Unacademy स्पेशल क्लास से आप आने वाले अपकमिंग डेज में 6000 क्वेश्चन कवर करोगे, ठीक है। तो आप रेगुलर वे में इसे टारगेट करिएगा और शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ। तो पहला क्वेश्चन आज का आपके लिए आपकी स्क्रीन पे ये रहा। A high quality CAD system uses which of the following for printing, drawing and graphs? आपको बताना है सही आंसर क्या होगा। A high quality CAD system uses which of the following for printing, drawing and graph? तो देखिए एक सिंपल से यहाँ पर अगर अपनी बात करें, जब भी हाई क्वालिटी की बात आ जाए, दूसरा यहाँ पर आपको टर्मिनोलॉजी दे रखी है दैट इज कैड, इसकी बात आ जाए तो आपका आंसर होता है प्लोटर। लार्ज जियोग्राफिकल प्रिंटिंग करनी है, फ्लेक्स या बैनर प्रिंटिंग अगर आपको करनी है, उसके लिए आप प्लोटर का यूज करते हो। अगर आपको पेज प्रिंटिंग चाहिए, अगर आपको पेज प्रिंटिंग चाहिए तब आप अलग टाइप के पेज प्रिंटर यूज कर सकते हो, that is laser printer, inkjet printer या थर्मल प्रिंटर, आप उनको यूज कर सकते हो। Copying a process from memory to disk to allow space for other processes is called what? यानी कि आपकी रैम से अगर मैं कुछ प्रोसेसेस को उठाकर आपकी हार्ड डिस्क में ले जाऊं, जिससे रैम के अंदर कुछ एरिया आपका बन जाए फ्री स्पेस, ताकि अदर प्रोसेसेस को इसके अंदर लेकर जाया जा सके, इसे क्या बोलेंगे? तो ये टर्म सिंपल टर्मोलॉजी है जिसे आप ध्यान से कवर करके टारगेट कर सकते हो। देखो रैम से कुछ एरिया आपने खाली किया और उसकी जगह दूसरी प्रोसेस के लिए स्पेस बनाया, तो इसे हम स्वैप बोल सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही उत्तर, तरुणवीर, अर्पित, राजदीप बिल्कुल सही आंसर है। Next, what is a trap door? Trap door का मतलब क्या है वो आपको बताना है। What is a trap door? Trap door का क्या मतलब है वो आपको बताना है।
तो ट्रैपडोर की यहाँ पर अगर अपने बात करें तो देखो वार गेम्स ये नहीं है, ये आपको बताना है सॉफ्टवेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से। किसी भी सॉफ्टवेयर को अगर आपने देखा होगा उसका पेड वर्जन आता है, लेकिन कुछ ना कुछ आपके पास उसका क्या बन जाता है, आ, पैच फाइल बन जाती है जिसके थ्रू से हम एक्सेस कर पाते हैं बिना पैसे भरे, या किसी सॉफ्टवेयर का इलीगल यूज किया जाता है तो उसे बोला जाता है ट्रैपिंग, ट्रैप कर लिया गया उस सॉफ्टवेयर के अंदर, उसके अंदर एक आपका ऐसा डोर बना दिया या उसके अंदर ऐसा दरवाजा बना दिया जिससे उससे इलीगल एक्टिविटीज की जा सके या उसका मिसयूज किया जा सके। तो यहाँ पर आपका होगा इट इज ए होल। अब ये एक्चुअल होल नहीं है, that is a loophole in software left by designer. Option number two आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। Next, to allow someone else to schedule your meeting and appointment, dash feature of Outlook is used. किसी दूसरे को शेड्यूल करने की परमिशन दे रहे हो आप, तो उसके लिए कौन सा फीचर यूज होगा आउटलुक का, वो आपको बताना है। बताइएगा सही आंसर आपका क्या होगा। किसी दूसरे को एक्सेस दे रहे हो तो आपका सही आंसर होगा डेलीगेट एक्सेस। उसको परमिशन दे रहे हो आप कि भाई मेरी मीटिंग्स वगैरह तू सेट कर दे, मेरे पास टाइम नहीं है, तो आप उसे एक्सेस राइट्स दोगे। Next, for each attribute for a relation there is a set of permitted values called dash of that attribute. अब ये DBMS का क्वेश्चन है, सबसे पहले आपको ये समझना है कि एट्रीब्यूट का मतलब होता क्या है। एट्रीब्यूट का मतलब होता है कॉलम। जब आप कोई टेबल फॉर्मेशन बनाते हो, रिलेशनल डीबी डाटाबेस को टारगेट करते हो, तो वहां टेबल फॉर्मेशन होती है। तो यहां पर जो आपकी कॉलम्स हैं इन्हें बोला जाता है एट्रीब्यूट। अब मान लो मैंने किसी कॉलम का नाम रख दिया एज। अब एज में आपको पता है कि आप किसी की एज जीरो या नेगेटिव वैल्यू लिख सकते हो, कि किसी की एज जीरो है या नेगेटिव टू है उसकी नहीं लिख सकते। हम एक परमिटेड वैल्यूज ही इसमें एंट्री कर पाते हैं, यानी कि हमारी जो एज है वो हमेशा क्या होनी चाहिए, पॉजिटिव वैल्यू होनी चाहिए। अब ये परमिटेड वैल्यू इसमें जो भी आएंगी, जो भी आप वैल्यूज डालोगे जो परमिटेड है, उन्हें क्या बोला जाता है, उन्हें बोला जाता है डोमेन। उसे क्या बोला जाता है, डोमेन। ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अब यहां पर मैं आपको दो पॉइंट लिखवाता हूं, उसे ध्यान से समझना। पहला होता है कार्डिनैलिटी का मतलब क्या होता है। कार्डिनैलिटी का मतलब होता है, कार्डिनैलिटी का मतलब होता है नंबर ऑफ टपल्स। टपल्स आप बोल दो या आप इसे रो बोल दो या आप इसे रिकॉर्ड बोल दो, उसे बोलते हैं हम कार्डिनैलिटी। दूसरे नंबर पर आता है आपके पास डिग्री।
डिग्री का मतलब क्या होता है? नंबर ऑफ एट्रीब्यूट, या आप बोल सकते हो अब कॉलम, उसे हम क्या बोलते हैं? डिग्री बोलते हैं। तो ये दो टर्मोलॉजी और ये तीसरा आपके पास हो गया डोमेन। डोमेन का मतलब हो गया एट्रीब्यूट में जो सेट ऑफ परमिटेड वैल्यूज है, जिसकी परमिशन आपके पास है, या जो आ, आप बोल सकते हो कंस्ट्रेंट आपने लगा रखे उसके अकॉर्डिंग ही जो सेट ऑफ वैल्यूज है एक कॉलम के अंदर, उसे हम डोमेन बोलते हैं। Very good morning Nitesh. Next, the two ways to arrange multiple windows on the desktop are, दो अलग अलग कौन से वेज हैं वो आपको बताना है, किसमें, डेस्कटॉप पर, वो आपको बताना है। जल्दी से बताइएगा सही आंसर आपका क्या होगा। Very nice, very nice. हाँ नितेश, दो बजे आपकी Unacademy पर क्लास रहेगी स्पेशल, जिस जहां पर मैं 3000 क्वेश्चन सीरीज को शुरू कर रहा हूं। न्यू सीरीज जो आ रही है वो आपकी आ रही है Unacademy पर दो बजे दोपहर में। तो यहां पर आपका जो सही आंसर होगा वो होगा that is cascade and tile. Cascade and tile, option number one is the right answer. Cascade और टाइल का क्या मतलब है ध्यान से समझना। मान लो अगर मैं, ये हमारी स्क्रीन है, पहली विंडो मैंने खोली, उसके ऊपर दूसरी खोल दी, उसी के ऊपर तीसरी खोल दी, इसे बोलते हैं हम कैस्केड। और टाइल का मतलब क्या होता है, ये आपकी स्क्रीन है और यहां पर आपने अलग अलग विंडोज इस तरह से लगाई, इसे बोलते हैं हम टाइल व्यू। और दोनों की शॉर्टकट की होती है। कैस्केड की आपके पास होती है that is window plus tab button, और टाइल की होती है आपके पास एल्ट प्लस टैब बटन। ये आपकी शॉर्टकट की है इन दोनों की। Next, plugin can add which of the following functionality to browser. Plugin कौन सी फंक्शनैलिटी ऐड कर सकते हैं वो आपको बताना है।
आवाज नहीं आ रही है। Now everything is okay? Okay, so sorry for the disturbance. पहले बीच में कुछ सॉन्ग की ज़्यादा आवाज़ आ रही थी तो वो बंद करवाने गया था, तो अब आपके पास साउंड की आवाज़ आ रही होगी। तो यहाँ पर मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा है कि मशीन लैंग्वेज की जो सर्वर लाइन ऑफ इंस्ट्रक्शंस है उन्हें क्या बोला जाता है, वो आपको बताना है। ठीक है, तो तीनों की अपनी डिस्कस करेंगे। मशीन लैंग्वेज की इंस्ट्रक्शन को हम क्या बोलते हैं, असेंबली लैंग्वेज की इंस्ट्रक्शन को क्या बोलते हैं, या फिर हाई लेवल लैंग्वेज की इंस्ट्रक्शन को हम क्या बोलते हैं। क्वेश्चन में आपसे मशीन लैंग्वेज का पूछा है, तो मशीन लैंग्वेज की जो इंस्ट्रक्शन होती है उसे बोलते हैं मैक्रो। तो यहाँ पर आपके पास आ गया मैक्रो। असेंबली लैंग्वेज की जो इंस्ट्रक्शन होती है उसे बोला जाता है मैनोमिक्स, और हाई लेवल लैंग्वेज की जो इंस्ट्रक्शन होती है उसे बोलता है सोर्स कोड। ये मेनली जो नाम है वो आप फोकस्ड करोगे अपने एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। Speed of line printer is specified in term of, line printer की जो स्पीड है उसको, उसकी मेजरमेंट यूनिट बतानी है, उसकी मेजरमेंट यूनिट बतानी है।
लाइन प्रिंटर की जो स्पीड है उसकी मेजरमेंट यूनिट। जल्दी से कमेंट करिएगा आपका रिक्वायर्ड आंसर क्या है। वेरी नाइस, सबसे पहले आंसर दिया है दैट इज अर्पित ने, फिर दिया है तरुणवीर, नितेश, बिल्कुल सही, लाइन पर मिनट। देखो हमारे पास तीन टाइप के प्रिंटर होते हैं, एक होते हैं करैक्टर प्रिंटर, दूसरे होते हैं लाइन प्रिंटर और तीसरे होते हैं आपके पास पेज प्रिंटर। तीनों की मेजरमेंट यूनिट अलग है। करैक्टर प्रिंटर की हो जाएगी करैक्टर पर मिनट यानी कि सीपीएम, लाइन प्रिंटर हो जाएगी line per minute that is LPM, और पेज प्रिंटर की हो जाएगी page per minute that is PPM. ये आपकी स्पीड हो गई। अब आपके कौन कौन से प्रिंटर हैं, इनमें कौन कौन से प्रिंटर आपके कंसीडर होते हैं उसके नाम मैं बता देता हूं। करैक्टर प्रिंटर में मेन दो नाम आप याद रखोगे, एक तो हो जाएगा डॉट मैट्रिक्स और दूसरा आपके पास हो जाएगा डेजी व्हील। लाइन प्रिंटर में आपके पास मेन जो प्रिंटर आ जाएंगे वो तीन आ जाएंगे, कौन कौन से, बैंड प्रिंटर, चैन प्रिंटर और ड्रम प्रिंटर। और पेज प्रिंटर में भी तीन नाम मेन याद रखोगे, that is laser printer, ink jet printer and तीसरा आपके पास हो जाएगा थर्मल प्रिंटर। ये मेन आपके प्रिंटर हो गए। What is the main folder on storage device called? Main जो फोल्डर होता है स्टोरेज डिवाइस पर उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। What is the main folder on storage device called, उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है। आपका सही आंसर होगा दैट इज रूट डायरेक्टरी। देखो फोल्डर को वहां बोला जाता है दैट इज डायरेक्टरी, तो मेन जो डायरेक्टरी होगी उसे रूट डायरेक्टरी बोलती है, ठीक है, उसके हिसाब से आपका सही आंसर आ जाएगा। एंड नितेश, राजदीप, अर्पित, तरुणवीर, बिल्कुल सही उत्तर। A computer program that convert assembly language into machine language is, आपसे ट्रांसलेटर के बारे में पूछा है जो कि आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है, जो कि आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है वो कौन सा है जो असेंबली लैंग्वेज को बदलता है मशीन लैंग्वेज में, वो है आपका असेंबलर। वेरी नाइस, नितेश जी का सबसे पहला सबसे सही उत्तर दैट इज Assembler. Very simple question, Arpit ji का भी बिल्कुल सही है। सभी कैंडिडेट जो भी लाइव देखते हैं आप कमेंट जरूर करें, यहाँ गलत हो गया क्या इतना बड़ा फर्क पड़ रहा है, लेकिन वो गलती एग्जाम में नहीं दोहरानी। तो गलतियां यहाँ करो चलेगा, ठीक है, क्योंकि गलती से ही हम सीखते हैं। जैसे बोलते हैं ना छोटा बच्चा होता है तो पहले ही दिन वो दौड़ना शुरू कर नहीं कर देता, वो भी बहुत सारी गलतियां करता है। वह पहले चलना सीखता है, बहुत बार गिरता है, फिर संभलता है, फिर चलता है, फिर गिरता है, संभलता है, चलता है और एक दिन दौड़ता है। वही चीज आपको अपने एग्जाम्स के लिए करनी है। Practice more and more and participate more and more. मेरी क्लास में नहीं, हर क्लास में पार्टिसिपेशन की कोशिश करनी है मैक्सिमम आपको। While editing an MS Word document, you accidentally lost text. You should then use what? अगर आप एक्सीडेंटली कोई डाटा आपका लोस्ट हो गया तो आप किसका यूज करोगे वो आपको बताना है। तो आप किसका यूज करोगे वो आपको बताना है। ग्रेट ग्रेट, नितेश जी का बिल्कुल सही उत्तर। आप यूज करोगे जी अंडू का। अंडू की शॉर्टकट की होती है control plus Z. Control plus Z आपकी बिल्कुल सही उत्तर। अर्पित, तरुणप्रीत, राजदीप बिल्कुल सही उत्तर। ALU is a part of CPU in many computer. What is the acronym of ALU? ALU की फुल फॉर्म बतानी है आपकी, सही आंसर क्या होगा? ALU का फुल फॉर्म बताना है, सही उत्तर क्या होगा? ताइशा जी का भी लास्ट जो है बिल्कुल सही है। ALU की full form, very nice Nitesh, that is arithmetic logic unit, not logical, ध्यान रखिएगा arithmetic logic unit. Bit stand for, bit की फुल फॉर्म क्या है वो आपको बताना है। What is the full form of bit? Bit की फुल फॉर्म क्या है वो आपको बताना है। बिट की फुल फॉर्म है बाइनरी डिजिट, जैसे कि जीरो ये एक बिट है, वन ये एक बिट है, तो ये दो ही पॉसिबल होती हैं बाइनरी डिजिट जीरो और वन, जो कि अपने आप में एक बिट को बताती है। जावा इज ए, जावा क्या है? जावा इज ए, जावा क्या है ये आपको बताना है। और इसकी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूंगा, कब इन्वेंट की गई, किसके द्वारा की गई, किस कंपनी के द्वारा ओन है ये। That is a high level language. Java आज के टाइम पे सबसे पॉपुलर लैंग्वेज है फॉर वेब डेवलपमेंट। अच्छी सिक्योरिटी होती है, ठीक है, जो आपकी डेवलप्ड की गई थी, इन्वेंट की गई थी 1995 के अंदर, किसके द्वारा? जेम्स गोसलिंग के द्वारा। जेम्स गोसलिंग के द्वारा की गई थी। किस कंपनी ने ओन की, मतलब किस कंपनी ने डेवलप्ड की थी, वो थी सन माइक्रोसिस्टम।
आज ये ओरेकल के पास है, ठीक है, और that is a object oriented programming language, object oriented programming language. Next, who is known as father of super computer? Super computer के फादर के रूप में किसे जाना जाता है वो आपको बताना है। सुपर कंप्यूटर के फादर के रूप में किसे जाना जाता है? नोट कंप्यूटर। अगर मैं पूछ लूं फादर ऑफ कंप्यूटर, वो तो होंगे चार्ल्स बैबेज। सुपर कंप्यूटर के हैं सैम्यूर क्रे। वाई? अगर आपको ध्यान हो, वर्ल्ड फर्स्ट जो सुपर कंप्यूटर माना जाता है वो माना जाता है आपका क्रे के, अमेरिका का है। तो वहां से आप ध्यान रख सकते हो सैम्यूर के इसके क्या है, फादर माने जाते हैं। सेकंड, अगर मैं वर्ल्ड का लेटेस्ट सुपर कंप्यूटर पूछूं तो वो कौन सा है? वो है फुगको, जो कि जापान का है, ये यूएसए का था। Next, rotational delay time is also known as. Yes Ashutosh, आप सर्च कर सकते हो साहिल चिराया, या मेरी स्पेशल क्लास के अंदर आओगे तो वहां आपको मैं लिंक प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है, तो आप जुड़ सकते हैं। Rotational delay time is also known as, उसे जाना जाता है लेटेंसी टाइम के अकॉर्डिंग। अब ये क्या है मैं आपको बताता हूँ। रोटेशनल डिले का मतलब होता है, ये आपका यूज होता है हार्ड डिस्क के अंदर। हार्ड डिस्क में एक टाइम होता है लेटेंसी। लेटेंसी का मतलब होता है आपके जो भी हेड है उसका स्पेसिफिक सेक्टर तक रीच करने में जो टाइम लगता है उसे बोलते हैं हम लेटेंसी टाइम। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको पता होगा हार्ड डिस्क में आपके अलग-अलग डिस्क यूज होते हैं जो रोटेट होती है, वो रोटेट करके आपका हेड को प्रॉपर सेक्टर तक पहुंचाती है, वो कहलाता है लेटेंसी टाइम। फिर अपने को डाटा रीड और टाइम राइट भी करना है, तो डाटा को रीड या राइट करने में जो टाइम लगता है उसे बोलते हैं हम सीक टाइम। क्या बोलते हैं हम? Seek time. और फिर आता है आपके पास एक्सेस टाइम, कि टोटल एक्सेस टाइम कितना लग गया, वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन लग गया, that is the combination of latency plus seek time, वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। तो ये तीन टाइम आपको ध्यान रखने हैं हार्ड डिस्क के पॉइंट ऑफ व्यू से। पहला हो गया लेटेंसी, दूसरा हो गया सीक, तीसरा हो गया आपके पास access. The amount of data that a disk may contain is known as, उसे क्या बोला जाता है वो आपको बताना है।
Thank you Nitish ji. और सभी को मैं बता दूं, दो जगह ये 3000 सीरीज चलेगी, दोनों में अलग अलग क्वेश्चन होंगे, ठीक है। तो आप इन दोनों को रेगुलर लगा सकते हो। एक चलेगी आपकी जैसे साढ़े ग्यारह बजे यूट्यूब की क्लास है, दूसरी चलेगी आपकी दो बजे टू पी एम पर स्पेशल क्लास है। आज से सीरीज शुरू कर रहा हूं, उसे आप कवर कर सकते हो। The amount of data that a disk may contain known as storage capacity. वो कितना डाटा रख सकती है वो उसकी स्टोरेज कैपेसिटी होगी। लाइक हम ले आते हैं मार्केट से एक टीबी की या फिर टू फिफ्टी सिक्स जीबी की, तो वो स्टोरेज कैपेसिटी है उसकी, ठीक है। Multi processor is a computer system. Multi processor में क्या होगा वो आपको बताना है। मल्टी प्रोसेसर क्या होगा वो आपको बताना है। देखो नाम से कवर हो रहा है, मल्टी प्रोसेसर का मतलब प्रोसेसर एक से ज्यादा होंगे, ठीक है। जैसे आपने नाम सुना होगा ड्यूल कोर, तो इसका मतलब क्या है, यहां पर आपके दो प्रोसेसर है, एक ही ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर उन्हें कंट्रोल किया जाएगा। तो where many CPU under a common control is known as multi processor. Option number A बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। Next, who created the C programming language? C programming language के इन्वेंटर कौन है? ये बनी थी 1972 के अंदर AT&T बेल लैब के अंदर, और इसके इन्वेंटर हैं डेनिस रिची। ऑप्शन नंबर टू। ये किस लैंग्वेज का सक्सेसर है? जो सी लैंग्वेज है ये किस लैंग्वेज का सक्सेसर है? तो C language is successor of B language. B language का ये सक्सेसर है। और आपके प्लस बैच भी चल रहे हैं, अगर आप थ्योरी कंप्लीटली टारगेट करना चाहते हो तो शाम को पांच बजे फाइव पी एम पर हमारा पेस कोर्स चल रहा है, आप इसे टारगेट कर सकते हो। Complete computer awareness and aptitude मैं इसमें कवर करवा रहा हूं। एप्टीट्यूड मैंने खत्म कर दी है, अवेयरनेस चल रही है, आप शाम को पांच बजे जुड़ सकते हो। और आरबीआई एंड RRBs, एनएचबी सारे एग्जाम का यहाँ पर टारगेट होगा। और if you are preparing for SOIT officer तो तीन पंद्रह पर हमारा एसओआईटी ऑफिसर का बैच चल रहा है, जिसे आप टारगेट कर सकते हो। और टू पी एम पर आज से हमारी स्पेशल क्लास है, 3000 क्वेश्चन सीरीज वहां पर भी आ रही है जो अलग होगी इन क्वेश्चन से जो यहां पर मैं कवर करूंगा। Which of the following is an example of absolute cell reference in MS Excel? देखो सेल रेफरेंस का मतलब होता है सेल एड्रेस। तो सेल रेफरेंस या सेल एड्रेस की अगर अपने बात करें, ये आपके दो टाइप का होता है। एक होता है रिलेटिव जो हम लिखते हैं नॉर्मली, दूसरा होता है एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का मतलब हो गया इसके डाटा को आप कहीं भी कट करके या कॉपी करके ले जाओ, उसका एड्रेस चेंज नहीं होगा, उसका एड्रेस चेंज नहीं होगा। लेकिन रिलेटिव में आप नॉर्मल जो लिखते हो उसके अंदर आपका डाटा अगर आप कट या कॉपी करके कहीं और ले जाते हो तो उसका एड्रेस चेंज हो जाता है। तो रिलेटिव का एग्जाम्पल तो नॉर्मल हो गया, जैसे आपका ए कॉलम है और फाइव नंबर आपकी रो है, ठीक है। और एब्सोल्यूट में आपको डॉलर साइन का यूज करना है कॉलम और रो दोनों के आगे, तो डॉलर ए डॉलर फाइव इसका यहाँ पर एड्रेस बन जाएगा। तो यहाँ पर वन दे रखा है तो डॉलर ए डॉलर वन ये आपका बिल्कुल सही उत्तर है, बिल्कुल सही है नितेश, अर्पित एंड ताइशा। बिल्कुल 3000 की आपको पीडीएफ मिलेगी रवि, लेकिन वो मिलेगी आपको आ, एक साथ, जब यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद मैं आपको पीडीएफ जो है प्रोवाइड करवा दूंगा, या 15 डेज के बाद मैं यहाँ पर टारगेट कर लूंगा, तो आप डेफिनेटली उसे ले पाएंगे टेलीग्राम पर। Which of the following is not one of the tool of robotics process automation? Robotics process automation का कौन सा टूल नहीं है वो आपको बताना है, कौन सा टूल नहीं है वो आपको बताना है। एंड डेफिनेटली rrb po में काफी बेहतर कर पाएंगे और शानदार रिजल्ट रहा है इस बार भी। लास्ट ईयर भी हंड्रेड वन ट्वेंटी फाइव प्लस सिलेक्शन थे जि, जिनका जिन्होंने मुझे बताया। इस बार भी अभी तक 150 प्लस स्टूडेंट का मेरे पास मैसेज आ चुका है, they are selected and computer के अंदर काफी अच्छे मार्क्स थे। एंड आज रैली में काफी कैंडिडेट ऐसे भी थे जो फर्स्ट अटेम्प्ट में गए और उन्होंने ये बात मानी भी थी कि अक्सर ये होता है कि कंप्यूटर को हम लास्ट में पढ़ते हैं। उनका ये टारगेट है सर हमने लास्ट दो महीने पढ़ा और अबव आउट ऑफ फोर्टी अगर मैं बात करूं थर्टी प्लस मार्क्स उन्होंने जनरेट किए हैं, ट्वेंटी फाइव प्लस थर्टी प्लस बहुत सारे कैंडिडेट के। तो आप भी टारगेट कर सकते हो अपने एग्जाम के लिए। तो रोबोटिक्स प्रोसेस ऑटोमेशन का कौन सा टूल नहीं है, वो है power centre, that is a fatal information जो हमें ध्यान रखनी पड़ेगी। Which of the following device forward data packet to all connected ports? Data packet को कौन फॉरवर्ड करता है वो आपको बताना है।
बिल्कुल रवि, मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था, आप पाँच बजे वाला कोर्स ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। पेस कोर्स पर अभी बता देता हूं मैं, Unacademy पर ही अभी लाइव चल रहा है, ठीक है। Part number second, part number first आपको रिकॉर्डेड में अवेलेबल हो जाएगा। टू पी एम पर आपकी स्पेशल क्लास है जिसे आप टारगेट कर सकते हो, और ये साढ़े ग्यारह बजे अभी चल रहा है, लेकिन मैं आने वाले समय में सोच रहा हूं ये Session आपका एक बजे हो जाए, ठीक है, दोपहर एक बजे। I will try out, जब भी टीम से मुझे मौका मिला मैं बात करके आपको बता दूंगा ये Session के बारे में। तो डाटा पैकेट को फॉरवर्ड करता है राउटर, क्यों? क्योंकि राउटर काम करता है नेटवर्क लेयर पर, और नेटवर्क लेयर पर डाटा आपका किस फॉर्म में होता है? पैकेट की फॉर्म में होता है। नेटवर्क लेयर पर डाटा आपकी पैकेट की फॉर्म में रहता है। Next, which of the following is a line printer? इनमें से लाइन प्रिंटर कौन सा है वो आपको बताना है। लाइन प्रिंटर कौन सा है वो आपको बताना है। तो अभी मैंने आपको बताए थे सारे के सारे। देखिए पहला जो इंकजेट प्रिंटर है that is a page printer, जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है that is a character printer, laser printer that is a also page printer, and chain printer that is a line printer. और मैंने दो आपको और बताए थे प्रिंटर जो लाइन में आते हैं, चैन, बैंड एंड ड्रम, ये आपके होते हैं जी लाइन प्रिंटर। ये तीन हैं जो आपको ध्यान में रखना। Next, what is the file extension of Excel binary workbook? अब आपसे अलग पूछा है, नॉर्मल क्वेश्चन नहीं पूछा कि एक्सेल का एक्सटेंशन बताओ, एक्सेल की फाइल का। एक्सेल बाइनरी फॉर्म में अगर हो तो उसका आपको फाइल एक्सटेंशन बताना है, वर्कबुक यानी कि फाइल। एक्सेल की बाइनरी फॉर्म की फाइल एक्सटेंशन क्या होती है वो आपको बताना है। तो बहुत ही सिंपल है, देखो बाइनरी है तो एक्सएल एस बी हो गया। अगर आपका होता ये टेम्पलेट तो आपका उसका फाइल एक्सटेंशन होता है टेम्पलेट का dot X L S T, binary है तो बी हो गया। That's it, very simple question जो आप आराम से कवर कर सकते थे। Page fault occurs when, very very important question. Page fault occurs when, page fault कब ओकर होता है वो आपको बताना है।
तो देखिए आपका हार्ड डिस्क में जो डाटा है वो हम छोटे-छोटे इक्वल साइज के ब्लॉक में रख सकते हैं, जिसे बोलते हैं हम पेज, और वो पेज आपकी रैम्स के अंदर टारगेट किए जाते हैं, एग्जीक्यूट करवाए जाते हैं। अगर रैम में कोई पेज अवेलेबल नहीं है, मेन मेमोरी में कोई आपका पेज नहीं है, तब पेज फॉल्ट ओकर हो जाता है और उसके अकॉर्डिंग पेज फॉल्ट ओकर होने पर हार्ड डिस्क से वो पेज को अक्वायर कर लिया जाता है, उसको वहां पर कॉल कर लिया जाता है रैम के अंदर। तो पेज फॉल्ट कब ओकर होगा? जब रैम में वो पेज नहीं होगा तब पेज फॉल्ट ओकर हो जाएगा। The page is not in the main memory, that is called page occur, page fault. Which are the security service designed for electronic mail? Electronic mail के लिए जो सिक्योरिटी सर्विस डिजाइन है वो आपको बताना है। इलेक्ट्रॉनिक मेल के लिए जो सिक्योरिटी सर्विस डिजाइन है वो आपको बताना है। That is very important question. Answer है पीजीपी, ऑप्शन नंबर टू, और इसकी फुल फॉर्म है pretty good privacy. Pretty good privacy. इसमें होता क्या है, इसमें सारी चीजें हम सिक्योरिटी के लिए यूज कर लेते हैं, जैसे कि एनक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन, और वो भी दो टाइप का होता है, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक, दोनों इसमें यूज कर लेते हैं। प्लस हम इसमें यूज कर लेते हैं डिजिटल सिग्नेचर। तो ये दोनों आपके यूज हो जाते हैं। इसमें भी दो, दो टाइप मैंने बताए थे, वो दोनों कंसिडर हो जाएंगे। तो ओवरऑल तीनों की तीनों जो सिक्योरिटीज हैं वो लगती हैं आपकी पीजीपी में, तो आप इसे टारगेट कर सकते हो। Which are the following character set supports Japanese और चाइनीज फॉन्ट। तो यहां पर आप एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बताता हूं, आपने गूगल ट्रांसलेट का यूज किया है, गूगल ट्रांसलेटर का यूज किया है, तो वहां पर अगर आप कुछ भी इंग्लिश में लिखते हो या हिंदी में लिखते हो, किसी में भी आप लिखो, आप उसे दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर पाते हो, लाइक जापानीज, चाइनीज, उर्दू, सभी में आप कर सकते हो। क्या सर? बिल्कुल कर सकते हैं। तो वहां पर कोई ना कोई करेक्टर सेट तो यूज किया जाएगा ना, वो कौन सा यूज किया जाता है वो पूछा जा रहा है, वो है आपका यूनिकोड। अब यूनिकोड ही क्यों यूज करते हैं, उसका रीजन है। यूनिकोड जो होता है ये होता है सिक्सटीन बिट का, कितने बिट का होता है? 16 बिट का होता है। अगर 16 बिट हैं तो टोटल रिप्रेजेंटेशन कितने बनेंगे इसमें? इसमें टोटल रिप्रेजेंटेशन जो बनेंगे वो बनेंगे 2 की पावर 16, यानी कि पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस करेक्टर इसमें शो किए जा सकते हैं। पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस करेक्टर इसमें शो किए जा सकते हैं। तो ये बहुत होते हैं अलग-अलग लैंग्वेज के करेक्टर को शो करने के लिए। अगर उदी, उ, उ, अगर इसके अलावा मैं इधर ऊपर वालों की बात करूं तो A B C D I C है, ये 8 बिट का होता है, तो 256 रिप्रेजेंटेशन ही होते हैं। अस्काई जो है वो 7 बिट का होता है, 128 रिप्रेजेंटेशन ही होती है। जो आपका BCD है ये 4 बिट का होता है, लेकिन रिप्रेजेंटेशन 10 ही होते हैं, ये आपका होता ही नहीं है। तो ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर देखो इन ऊपर वाले तीनों के अंदर आपकी नंबर ऑफ रिप्रेजेंटेशन कम है, तो सारी लैंग्वेज कैसे सपोर्ट कर सकते हैं। लेकिन यूनिकोड में अगर आपके पास टोटल रिप्रेजेंटेशन है 65,536, तो इसमें अलग-अलग कैरेक्टर को शो किया जा सकता है। आईपी हेडर 16 बिट का होता है, नहीं नहीं Nitesh, that vary from twenty to sixty byte, header की बात हो रही है कंप्लीट। हाँ, ये बोल सकते हो IPv4 और IPv6, इन दोनों का पूछ रहे हो तो IPv4 होता है 32 बिट का और IPv6 जो होता है 128 बिट का। Which of the following storage device can be mounted on a mount point to access its file system? File system को एक्सेस करने के लिए किसका यूज कर सकते हैं, इनमें से वो आपको बताना है, इनमें से वो आपको बताना है। बताइएगा सही आंसर क्या होगा। तो आप किसी का भी यूज कर सकते हो, हार्ड डिस्क, सीडी रोम या पेन ड्राइव। ऑप्शन नंबर 4 आपका बिल्कुल सही उत्तर है। या एक तरह से आप बोल सकते हो स्टोरेज के लिए किसका यूज किया जा सकता है, सबका यूज कर सकते हैं अपने। At a time how many operating system can be work on a computer? एक कंप्यूटर पर एक समय पर कितने ऑपरेटिंग सिस्टम पर वर्क किया जा सकता है वो आपको बताना है। ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आराम से बता सकते हो। At a time how many operating system can be work at a time on a computer? Only one. एक पर ही हम एट ए टाइम काम कर सकते हैं। What is Oracle? Oracle क्या है? काफी सिंपल और भी गूगल इसे यूज करता है। ओरेकल गूगल इसे यूज करता है।
That is a DBMS software. That is a DBMS software जिसमें हम RDBMS का यूज करते हैं, that is relational database management system. Happy new year Pankaj ji. Next, a connection from one HTML document to another HTML document is called what? A connection from one HTML document to another HTML document is known as what? उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है हाइपरलिंक। हाइपरलिंक इंसर्ट करने की शॉर्टकट की क्या होती है इन MS Word? Hyperlink insert करने की शॉर्टकट की क्या होती है? इंसर्ट करने की शॉर्टकट की होती है कंट्रोल प्लस के, कंट्रोल प्लस के। और आपको मैं एक जरूर इंपॉर्टेंट नोट यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा, अगर आप में से कोई भी अनअकैडमी प्लस पर आना चाहता है तो अभी आज लास्ट डे है, 22% फ्लैट आपको डिस्काउंट मिल रहा है अनअकैडमी पर, तो आप इसे टारगेट कर सकते हैं अपने एग्जाम के लिए। किसी भी कैटेगरी का आप Subscription लेना चाहें, बैंकिंग, एसएससी, कॉम्बो इन दोनों का, या फिर रेलवेज, या आपका अदर कोई कैटेगरी टारगेट में है, नेट, स्लैट, आईआईटी, आपका कोई फ्रेंड लेना चाहता है तो आप ERLIVE कोड से अगर आप परचेज करते हैं आज तो आपको 22% फ्लैट डिस्काउंट मिलेगा, तो आप उसे टारगेट कर सकते हैं। A screen background is also known as, screen background को हम क्या बोलते हैं वो आपको बताना है। और ये टर्मिनोलॉजी आप रेगुलर बेस पे यूज करते हो, रेगुलर बेस पे यूज करते हो। लाइक बोलते हो ना यार मेरे यार डेस्कटॉप का वॉलपेपर है ना वो चेंज कर दो, तो डेस्कटॉप बोला जाता है। ऑप्शन नंबर 3, जहां पर आपके पास आइकन्स या स्टार्ट मेन्यू या नीचे की तरफ आपको टास्क बार वो सारी चीजें दिखती हैं, उसे डेस्कटॉप बोला जाता है। What are the unit use to count the speed of a printer? एक प्रिंटर की स्पीड की मेजरमेंट यूनिट क्या है? तो ये क्वेश्चन आपका अधूरा है, तो यहां पर मैं कर देता हूं पेज प्रिंटर की बताओ, पेज प्रिंटर की बताओ, तो आंसर क्या हो जाएगा? पेज प्रिंटर की अगर मैं पूछूं तो आपका हो जाएगा पीपीएम। अगर मैं पूछता कैरेक्टर प्रिंटर की बताओ तो हो जाता सीपीएम। क्लियर है नहीं ये बात? तो क्वेश्चन अधूरा है, या तो पेज की पूछता तो पीपीएम हो जाता, या कैरेक्टर की पूछता तो सीपीएम हो जाता। ठीक है, दूसरा अगर मैं पूछ, पूछता आपसे क्वालिटी मेजरमेंट यूनिट बताओ, क्वालिटी मेजरमेंट यूनिट बताओ। तो क्या होती है प्रिंटर की क्वालिटी मेजरमेंट यूनिट? अगर ये पूछता तो आंसर क्या करते? क्वालिटी मेजरमेंट यूनिट तो वो है जी DPI, DPI dots per inch, dots per inch. Dash command we can use to close the window. Window को क्लोज करने के लिए हम कौन सी कमांड का यूज करते हैं? विंडोज को क्लोज करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? शॉर्टकट की बतानी है, Alt plus F four. Shutdown करने के लिए भी यही शॉर्टकट की यूज होती है, शटडाउन के लिए भी यही शॉर्टकट की यूज होती है। Next, when more than one window is open to switch to the next window, dash key is the shortcut key is used. बताइएगा कौन सी शॉर्टकट की यूज होती है to switch to the next window. Next window पर जाने के लिए कौन सी आपकी की यूज होती है वो आपको बताना है। देखिए अलग शॉर्टकट की है, थोड़ी डिफर है, याद रख सकते हो। आपको एक बात जरूर बोलूंगा, अगर आप बहुत ज़्यादा, अ, एक तरह से डेडिकेटेड हैं कंप्यूटर को कवर करने के लिए, तो आपको एक ज़रूर राय दूंगा कि जब भी आप ये Session लगाते हैं, ये वाला या स्पेशल क्लास, तो आप अपने कॉपी पेन साथ में रखें। जो चीज़ आपको नई सीखने को मिल रही है, कोई क्वेश्चन आपको नया मिल गया, तो आप उसको राइट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको लगता है कि वो चीज़ आपके लिए न्यू है देन, तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रख सकते हैं। तो switch to the next window shortcut की है control plus F six, option number B is the right answer. And Arpit Rajdeep बिल्कुल सही आंसर दे रहे हैं। Specialized program that assist user in location information on the web are called what? उसे क्या बोला जाएगा वो आपको बताना है। अच्छा क्वेश्चन है, बताइएगा सही आंसर क्या होगा। Specialized program that assist user in location information या locate information on the web. Web पर, वेब पर या बोल सकते हैं Internet पर किसी भी इंफॉर्मेशन को देखने के लिए आप किसका यूज करते हो? आप सर्च इंजन का यूज कर करते हो, वहीं पर लोकेट होती है आपकी सारी की सारी इंफॉर्मेशन।
तो ऑप्शन नंबर ई जो है वो आपका बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है, सर्च इंजन। तो आज के लिए हम इतनी ही क्वेश्चन कवर करेंगे, मिलेंगे आपके नेक्स्ट Session कल की क्लास में और टारगेट करेंगे अदर क्वेश्चन को। 3000 क्वेश्चन सीरीज को रेगुलर वे में टारगेट करिएगा। और अनअकैडमी प्लस पर आने के लिए आप ERLIVE कोड यूज कर सकते हैं। और Session अच्छा लगा है तो इसे लाइक एंड अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करिएगा ताकि सभी कैंडिडेट अच्छे से कंप्यूटर को टारगेट कर पाए। और इस बार का टारगेट यही है कि आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन में जो भी आपके क्वेश्चन आएंगे definitely we will cover it in the class. ठीक है, पूरी कोशिश रहेगी level question, advance level questions आपको यहाँ पर मैं देने की कोशिश करूंगा। एंड शुभम जी डेली क्लास होती है, आप इसे रेगुलर वे में टारगेट कर सकते हैं। साढ़े ग्यारह बजे टाइमिंग है अभी, आप इसको कवर करो। तो आज के लिए इतना ही, बाय बाय, टेक केयर, खुश रहिएगा, परिवार को खुश रखिएगा, पढ़ते रहिएगा। मिलते हैं आपके नेक्स्ट Session में। See you soon in the next class. And channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि क्लासेस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you very much.